हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं फिर देखिए फिर से मैं लेकर आगया हूं स्टेट फॉर का कोश्चन नमर वन ओके तो आए सॉल्व करते हैं इसको हाई होप कि आप लोग सब अच्छे ही होंगे सॉल्व कर सकते हैं इसको पहले वीडियो पॉस्टर के कहता है कि स्याम सी आई की चार परसेंट वार्सिक दर पर 65 रुपया उधार लेता है दो वर्स की सी आई क्या होगा यदि व्याज बार्सिक संयोजित होता है तो जो भी बूछ रहा है आपको दिया हुआ है कि 655 कि इस फोड़ सो रुपया कितना कहा है चार परसेंट बार्सिक दे रहा है दो वर्स के लिए तो पहरे साल के लिए क्या बोले से क्षेश चोड़कर एक पॉइंट पईठा रहा है यह एक फसेर निकल गया चार परसेंट निकलना त तो 65 चोके कितना हो जाएगा 60 चोके 624240 और 5 चोके 20 कितना हो गया 260 रुपया हो गया सिर्फ एक बर्स के लिए अब फिर दूसरे साथ के लिए इसी पर 4% ब्याज लेगा कितना हो जाएगा 260 रुपया अब compounded का मतलब होता है कि ब्याज पर ब्याज लेना तो इस पर भी 4% लेगा तो दो चोड़ रहा है यह निकल गया एक परसेंट चार परसेंट निकाल रहा है तो चार से 45 पैसा यानि 530 रुपया 40 पैसा यहीं आपका अंसर हो गया तंटां ओके क्या हाल है ठीक है हासो मत देखो ना इधर कह रहा है क्या कि सेट फोर का एक कोश्चन नमर्ट तू है और यह प्रॉफिट एंड लॉस है इस तरह का कोश्चन का अलग अलग टाबी होता है कह रहा है यदि एक दुकंदार फल खरिदते और बेचते समय तौल की गड़वड़ी में 15 परसेंट तक करता तो उसका कुल लाब परसेंट क्या होगा समझेगा ध्यान से जैसे कि हम एक दुकंदार हैं हम कोई समान खरीद रहे हैं तो उससे 15 परसेंट काम गड़वड़ी कर दिये है मतलब कि हम प्रॉफिट लिए हैं और 15 परसेंट बेचते समय किसी दूसरे आदमें को बेच रहा है तो वहां पर भी 15 परसेंट काम गड़वड़ी कर दिये हैं धुका धड़वड़ी किये हैं उसके साथ तो कह रहा कि overall हमको कितना का प्रॉफिट हुआ है लाब परतीसत प्लास 15 गुने 15 बटा 100 कर देना है यही आपका अंसर हो जाएगा तो देख लिए 15 15 कितना हो गया 30 प्लास 15 का स्कॉयर करेंगे 225 225 यहां हो गया और यह 100 है तो प्वाइंट बिठा देए दोड़ी जिट के बाद तो कितना हो गया 2.25 यानि 30 और 32.25 32.25 यही आपका उप्स यह सेट 4 का कोश्चन नमर 3 है ठीक है जो की कौन से टॉपिक से पूछा है तो मीन मीडियन मोड से इसका मतलब कि यह रेलवेव में यह चैक्टर से बहुत वार कोश्चन रिपीट करता है ठीक है जिसको हिंदी में माध्य माधिका और बहुलक बोलते हैं इंगिस में मीन तो कॉंट कर लेता है पहले या पहले लिख लेता है अस इंडीक और में क्यूंकि यहां पर है नहीं यहां देखिए 7 है फिर 5 आ गया है तो ऐसे एरेंज कर लेता है 3 3 5 7 8 8 8 9 11 12 कॉंट कर लेता है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ नौ दस इगारा इगारा है अब इसमें से पांच लिफ्ट कर देता है पांच राइट कर देता है एक दो तीन चार पांच पांच इधर से छोड़ देता है एक दो तीन चार पांच पांच इधर से छोड़ देता है बीच का मेलू ही मेडियन कहलाता है कब जब आपका आकड़ा जो है वो और रहे इवन रहे तो कुछ टोपिक काफी important है जैसे simple interest हो गया percentage हो गया compound interest हो गया profit and loss हो गया time and work हो गया time and distance हो गया यह सब पर ध्यान दिजिएगा ठीक है तो solve करता है करता राम SI यानि कि साधारन गया simple interest की 6% वार्सिक दर पर 600 रुपया उधार लेता है ठीक है चार बर्स के बाद रिन यानि कर्ज चुकता करने के लिए उसे कितना भुकतान करना होगा मतलब कर्ज ले रहा है 600 रुपया छे परसेंट से ठीक है और चार बर्स के बाद उसको कितना देना पड़ेगा तो एक बर्स में बार्सिक दर काने का मतलई होगा कि एक बर्स में 6% देना पड़ रहा है इसका ब्याज और पूछ वीरा ब्याज तो एक साल में 6% तो चार साल में कितना देना पड़ेगा 24% यानि कि 600 रुपे का 24% तो हम जानते हैं कि दो डीजिट छोड़कर पॉइंट बैठाएंगे तो यह आपका एक परसेंट निकल जाएगा तो एक परसेंट छे रुपया तो 24% कितना 24 पचे बीसा से 24 चवाल से 144 रुपया आपका अंसर ठीक है तो फ्रेंट्स यह आपको एस्टियम और एस्टियम से कोश्चन है अब थोड़ा सा यहां पर पात एक अनुपात दो है तथा मासा है मासा मनें HCF 16 है तो उनका लास है यानि कि HCM कितना होगा ऑप्शन दिया होगा सॉला साथ टेस्ट बात्तिस छोटा कोश्चन है लेकिन पूछा जाता है तो रेसियो में आप देखिए मासा आपको दिया हो है सुला ठेक है और इसका र 1 होगा 1 & 2 का इतना और पूछ रहा आप से लिए उनका HCM कितना होगा दो संख्या का अगर 2 संख्या और 2 रहता है तो इसका HCM कहतना होता कि 2 होता तुससे multiply कर दिया आपका Software बत तिस यह आपका answer है तो इसी तरह का अगला part देखने के लिए आप हमारे channel को like कीजिए, share कीजिए और subscribe कीजिए, मिलते हैं अगले part में straight 4 का, ठीक है, thank you